सात बज चुके हैं और वक्त तो चला है ग्रे कार्ड का। आज ग्रे कार्ड में बात होगी sandeshkhali को लेकर, क्योंकि sandeshkhali में यौन उत्पीड़न के आरोपों में घिरे शाहजहां शेख को TMC से छह साल के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। ये जानकारी पार्टी के नेता डेरेक ओब्रायन ने दी है। इससे पहले शाहजहां शेख को आज तड़के यानी कि आज सुबह ही गिरफ्तार कर लिया था, जिसके बाद उसे 10 दिन की पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है। पश्चिम बंगाल के sandeshkhali में महिलाओं के नेतृत्व में हुए हिंसक विरोध प्रदर्शन और कई दिनों तक चले सियासी संग्राम के बाद 55 दिनों से फरार आरोपी शाहजहां शेख को आज पुलिस ने गिरफ्तार कर, कर ही लिया, जिसको लेकर अब बीजेपी के दिग्गज नेताओं की भी प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। सुनाते हैं आपको, उसके बाद विश्लेषण में आगे बढ़ेंगे।
पहले से तो ये सरकार डिनायल मोड में था, एक्सेप्ट ही नहीं कर रहा था कि ऐसा कुछ हुआ है। तो हमने पहले से ही बोला था, मैंने पहले से ही बोला था कि सरकार को बाध्य करेंगे, घुटने पे ले आएंगे कि sheikh shahjahan को गिरफ्तार करने के लिए ये।
तो जिस तरह से अब बीजेपी को बीजेपी के द्वारा TMC को लगातार घेरा जा रहा है और बीजेपी पर यह पूरा आरोप लगाया जा रहा है कि टीएम TMC के द्वारा ही शाहजहां शेख को गिरफ्तार नहीं होने दिया जा रहा था। बीजेपी लगातार TMC को घेरते हुए नजर आ रही है। बीजेपी के दिग्गज नेता लगातार TMC को आड़े हाथों ले रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से यौन शेख पर यौन उत्पीड़न और जमीन हड़पने के जो आरोप हैं, कलकत्ता उच्च न्यायालय ने बुधवार को कहा था कि केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई और प्रवर्तन निदेशालय ईडी या पश्चिम बंगाल पुलिस शेख को कभी भी गिरफ्तार कर सकती है। इसके 24 घंटे के भीतर ही शेख को हिरासत में ले लिया गया। अगर राज्यपाल सीवी आनंद बोस ने कहा था कि अंधकार के बाद उजाला जरूर होता है, मैं इसका स्वागत करता हूं। उन्होंने शेख की गिरफ्तारी के लिए सोमवार रात राज्य सरकार को बहत्तर घंटे की समय सीमा भी दी। यह एक अंत की शुरुआत है। साफ तौर पर यह भी कहा गया कि यह एक अंत की शुरुआत है, एक आपराधिक जो मामला है या आपराधिक जो गुत्थी थी जिसे आज सुलझाया गया, खत्म किया गया और आरोपी को दबोचा गया, ये अंत की शुरुआत है। हमें बंगाल में, उन्होंने कहा कि हमें बंगाल में हिंसा के चक्र को समाप्त करना होगा। बंगाल के कुछ हिस्सों में गुंडे राज कर रहे हैं, ये खत्म होने चाहिए और गैंगस्टर सलाखों के पीछे डाला जाना चाहिए। तृणमूल कांग्रेस ने कहा कि अदालत के निर्देश के बाद ही गिरफ्तारी संभव हुई, जबकि भारतीय जनता पार्टी ने इससे पूर्व नियोजित करार दिया। यानी कि तृणमूल प्रवक्ता कुणाल घोष की बात करें तो उन्होंने कहा कि कानूनी उलझन के कारण शुरुआत में उसकी काफी गिरफ्तारी नहीं हो सकी। हालांकि अदालत द्वारा यह स्पष्ट किए जाने के बाद कि उसकी गिरफ्तारी पर कोई रोक नहीं है, पश्चिम बंगाल पुलिस ने अपना काम किया। वहीं विपक्ष ने उसकी गिरफ्तारी पर लगी रोक का फायदा उठाया। यानी कि जिस तरह से आज सुबह ही शाहजहां शेख को गिरफ्तार किया गया sandeshkhali इस पूरे मामले को लेकर, अब बीजेपी ने यह भी कहा कि जिस तरह से कि TMC के द्वारा इसे बचाया गया, लेकिन अब TMC खुद बीजेपी पर निशाना साध रही है और ये कह रही है कि बीजेपी ने इसका पूरा फायदा उठाया। जब तक शाहजहां शेख की गिरफ्तारी नहीं हुई तब तक बीजेपी लगातार हमलावर थी, लगातार TMC को घेर रही थी और ये संगीन आरोप TMC पर लगाए जा रहे थे कि TMC के द्वारा ही इस आरोपी को संरक्षण दिया जा रहा है, इस आरोपी को बचाया जा रहा है। हालांकि TMC ने भी इसे छह सालों के लिए निष्कासित कर दिया है और उन्होंने आगे कहा कि शेख को सात दिन में गिरफ्तार कर लिया जाएगा क्योंकि हमें राज्य पुलिस की क्षमता पर भरोसा था, ऐसा भी कहा गया था। वहीं बीजेपी ने दावा किया कि पुलिस को उनके आंदोलन के कारण शेख को गिरफ्तार करने के लिए मजबूर होना पड़ा। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सुकांत मजूमदार ने कहा कि यह तृणमूल और राज्य पुलिस ही थी जो दोषियों को बचा रही थी। जिस तरह से अभी आप उन्होंने उनको सुन रहे थे और उन्होंने साफ तौर पर यह आरोप लगाया कि यह राज्य पुलिस थी और राज्य की सरकार थी जो लगातार दोषियों को, जो दोषी हैं उन्हें बचाने का काम करती है और लगातार आरोपी शाहजहां शेख को बचाया जा रहा था। अब उसे एक अच्छी तरह से गढ़ी गई कहानी के हिस्से के रूप में गिरफ्तार किया गया है। बीजेपी की प्रदेश इकाई के लगातार आंदोलन के कारण राज्य प्रशासन को उसे गिरफ्तार करने के लिए मजबूर होना पड़ा, क्योंकि लगातार आप sandeshkhali का जिक्र करें तो कई दिनों से लगातार आप खबरों में देख रहे होंगे कि महिलाओं के द्वारा लगातार ये विरोध प्रदर्शन जताया जा रहा था। महिलाएं लगातार न्याय की मांग कर रही थी और महिलाओं की इस लड़ाई में बीजेपी भी साथ आ गई थी, बीजेपी के दिग्गज नेता साथ आ गए थे, चाहे मजूमदार हो या अन्य नेता हो बीजेपी के, वो लगातार यही मांग कर रहे थे कि आरोपी शाहजहां शेख को गिरफ्तार किया जाना चाहिए और TMC के द्वारा इस आरोपी को संरक्षण दिया जा रहा है, TMC इस गुंडे को गिरफ्तार नहीं होने दे रही है। और आखिरकार सुबह ही पुलिस ने तड़के सुबह ही गिरफ्तार किया और ऐसे में पुलिस को यहां एक बड़ी सफलता मिली और कहीं ना कहीं अब जो आरोप प्रत्यारोप का दौर है बीजेपी और तृणमूल कांग्रेस के बीच, वो अब शुरू हो गया है। पुलिस ने बताया कि शेख को कथित राशन घोटाला मामले में 5 जनवरी को उसके घर पर छापेमारी के दौरान प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ईडी के अधिकारियों पर हमले के संबंध में नजात थाने में दर्ज दो मामलों में गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने बताया कि उसके खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ सैंतालीस जो दंगा कराने वाली धारा होती है, धारा 148 जो घातक हथियारों से लैस होकर दंगा करते हैं, धारा एक सौ उनचास जो गैर कानूनी सभा करते हैं, धारा 307 जो हत्या का प्रयास करते हैं, धारा 333 जो लोक सेवा को जानबूझकर गंभीर चोट पहुंचाते हैं और धारा तीन सौ बानवे जो डकैती के तहत मामला दर्ज। इस सारे मामले जो हमने धाराओं के साथ साथ आपको बताए कौन कौन से मामले, ये सारे मामले इस आरोपी शाहजहां शेख पर दर्ज थे।
जो जो इसने पूरा मामला जो जिस तरह से सामने आया और जो जो इसने पूरा षड्यंत्र रचा, पूरा आपराधिक जो इसकी गुत्थी थी, इन मामलों के तहत इस पर ये मामले मुकदमे दर्ज हैं। वहीं पुलिस ने बताया कि पिछले कुछ हफ्तों में शेख के खिलाफ 100 से अधिक शिकायतें दर्ज की गई हैं। इस दौरान उसकी गिरफ्तारी की मांग को लेकर महिलाओं के नेतृत्व में विरोध प्रदर्शन हुआ। उन्होंने बताया कि शेख और उसके सहयोगियों के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छिहत्तर डी यानी कि सामूहिक दुष्कर्म समेत कई मामले दर्ज किए गए। इससे पहले शेख के करीबी और सहयोगी शिव प्रसाद हाजरा और उत्तम सरदार को गिरफ्तार किया जा चुका है। इसके अलावा उसके अन्य एक अन्य सहयोगी अजीत मैती को भी जमीन हड़पने के आरोप में पहले ही गिरफ्तार किया जा चुका है। पुलिस ने बताया कि ज्यादातर शिकायतकर्ताओं ने दावा किया कि शाहजहां ने लोगों की जमीन पर कब्जा कर लिया और इलाके की महिलाओं पर अत्याचार किया। मतलब ये वो आरोपी था जो TMC में भी था और सरकार का फायदा उठाकर, या यूं कहें कि सरकार के संरक्षण के चलते हर गैर कानूनी का, कामों को अंजाम दे रहा था, चाहे लोगों की जमीन हड़पना हो, लोगों के साथ अत्याचार करना हो, महिलाओं के साथ अत्याचार करना हो, महिलाओं के साथ दरिंदगी करनी हो। क्योंकि जिस तरह से महिलाओं का अचानक से प्रदर्शन sandeshkhali से निकलकर सामने आया तो महिलाओं की जुबानी यही बयां कर रही थी कि ये एक संगीन जुर्म आरोपी है, इसके खिलाफ कई सारे मुकदमे तो दर्ज हैं, इसने हम सब महिलाओं के साथ बहुत अत्याचार किया है। लगातार इस तरह के प्रदर्शन देखने को मिल रहे थे। वहीं पश्चिम बंगाल उत्तर 24 परगना जिले के sandeshkhali में 5 जनवरी को लगभग 1000 लोगों की भीड़ ने ईडी के अधिकारियों पर उस वक्त हमला कर दिया था जब वे राज्य में कथित राशन वितरण घोटाले की जांच के सिलसिले में शेख के परिसर पर छापेमारी करने के लिए आए थे। यानी जब ईडी के अधिकारी छापेमारी करने के लिए इनके परिसर पर आए थे तो कई लोगों ने ईडी पर हमला किया, जानलेवा हमला किया गया ताकि अधिकारी आगे ना बढ़े, किसी तरह की कोई कानूनी कार्रवाई इसके खिलाफ ना की जाए। लगातार इसके द्वारा ये सारी तस्वीरें देखने को मिल रही थी कि आज अधिकारियों पर हमला हुआ, जबकि TMC ये दावा करती है अपने राज्य में कि हमने गुंडागर्दी खत्म कर दी है, हमारी सरकार में कोई गुंडागर्दी नहीं है, हमारी सरकार में कोई गुंडा नहीं है। और shahjahan sheikh ये वही गुंडा था, ये वही आरोपी है जो TMC के संरक्षण के चलते या TMC में रहने के बावजूद भी लगातार लोगों के साथ अत्याचार कर रहा था, अन्याय कर रहा था, उनकी जमीनें हड़प रहा था, उन्हें जीने नहीं दे रहा था। और जिस तरह से आज सुबह इसकी गिरफ्तारी हुई तो कहीं ना कहीं बाकी लोगों के चेहरों पर जो गरीब हैं, जो महिलाएं हैं, जो इसकी आ, सजा को लेकर, इसकी गिरफ्तारी को लेकर मांग कर रही थी, उनके चेहरे पर कहीं ना कहीं थोड़ी सी मुस्कान देखने को मिली है। लेकिन वो सभी महिलाएं जद्दोजहद की लड़ाई लड़ रही थी, सभी महिलाएं ग्रसित थी कि आखिर कब ये आरोपी गिरफ्तार होगा।
अब आपको बताते हैं आखिर कौन है ये शाहजहां शेख जो 55 दिन बाद गिरफ्तार हुआ है। पश्चिम बंगाल के उत्तर 24 परगना जिले के sandeshkhali में तृणमूल कांग्रेस यानी कि TMC के कद्दावर नेता शाहजहां शेख के खिलाफ पिछले कई हफ्तों से व्यापक विरोध प्रदर्शन हो रहे थे। उन पर sandeshkhali की महिलाओं ने कथित यौन उत्पीड़न और जमीन हड़पने के आरोप लगाए थे। बंगाल पुलिस के हवाले से समाचार मिला कि शाहजहां शेख को उत्तर 24 परगना जिले के मिनाखा से गिरफ्तार किया गया है। वे एक घर में छुपे हुए बैठे थे, यानी कि ये आरोपी एक घर में छुपा हुआ बैठा था, पुलिस के हाथ नहीं चढ़ा था, चाहे ईडी हो, सीबीआई हो या पुलिस प्रशासन हो, वहां का लगातार कथित तौर पर इसकी गिरफ्तारी को लेकर जांच जारी थी। लगातार ताबड़तोड़ जो है टीमें छापेमारी कर रही थी, लेकिन इसका कोई पता या सुराग नहीं लग पा रहा था कि आखिर ये है कहां। इसके बाद आपको बताते हैं कि sandeshkhali में शाहजहां शेख TMC के प्रभावशाली नेता थे और उन पर राशन वितरण घोटाले का गंभीर आरोप लगे हुए हैं। 5 जनवरी को जब प्रवर्तन निदेशालय ईडी की टीम उनसे इस घोटाले में मामले में पूछताछ करने पहुंची थी तो उनके समर्थकों ने ईडी के अधिकारियों और केंद्रीय सुरक्षा बलों पर जानलेवा हमला कर दिया। इस हमले में कुछ अधिकारी घायल हुए थे। शेख पर राशन वितरण घोटाले के साथ ही जमीन घोटाले के भी आरोप हैं, जिस तरह से हमने बताया। हमले के बाद से ही शेख को ईडी के पूछताछ के लिए समन जारी कर रही थी, लेकिन हमले के बाद से ही वह फरार थे और उनकी फरारी को 55 दिन हो चुके थे। यानी कि जब से ये आरोपी फरार हुआ, आज 55 दिन बाद इसकी गिरफ्तारी हुई है। 55 दिन से ये आरोपी फरार चल रहा था। जिस तरह से बीजेपी लगातार तृणमूल कांग्रेस को घेर रही है, फिर तृणमूल कांग्रेस इस आरोपी की गिरफ्तारी के बाद अपने बयान दे रही है। उनके जो विधायक हैं, सांसद हैं, उनके द्वारा जो बयान निकलकर सामने आ रहे हैं वो यही कह रहे हैं कि बीजेपी ने इस पूरे मामले में बहुत अपनी रोटियां सेकी हैं, बहुत गंभीर आरोप लगाए हैं। हालांकि हमें इस आरोपी के बारे में कोई जानकारी नहीं थी कि आखिर ये कहाँ है, लेकिन बीजेपी के द्वारा लगातार हमें ये घेरा जा रहा था, लगातार हम पर शिकंजा कसा जा रहा था, लगातार हमारे ऊपर विवादित बयान दिए जा रहे थे कि सिर्फ और सिर्फ TMC संरक्षण के चलते ही इस आरोपी को छुपाया गया है, TMC के द्वारा ही इसे शरण दी गई है, जबकि TMC इसका खंडन कर रही है। sandeshkhali के मुद्दे पर पश्चिम बंगाल सरकार को विपक्ष की आलोचना का सामना करना पड़ रहा था, क्योंकि TMC के कद्दावर नेता कई हफ्तों तक गिरफ्तारी से बचते रहे। महिलाओं के आरोपों के बाद सुर्खियों में sandeshkhali ईडी की टीम पर हमला होने के बाद sandeshkhali उस समय सुर्खियों में आया जब वहां की महिलाओं ने शेख और उनके सहयोगियों पर यौन उत्पीड़न और जमीन हड़पने के आरोप लगाए और उनके खिलाफ विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया। पीड़ित महिलाओं ने बताया कि sandeshkhali में शेख के लोग सरकारी योजनाओं का पैसा देने के लिए बुलाकर बलात्कार करते थे। यानी कि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितने दरिंदे और घिनौने आरोपी थे जो पहले महिलाओं को बुलाते थे और रोजगार के नाम पर, पैसे देने के नाम पर उनके साथ बलात्कार करते थे, उनके साथ यौन उत्पीड़न किया जाता था, उनके साथ बर्बरता की जाती थी। किस तरह से महिलाओं को प्रताड़ित किया जाता था वो खुद इन महिलाओं ने अपनी जुबानी बताई।
महिलाओं ने शेख के सहयोगी उत्तम सरदार और शिव शिबू हाजरा पर भी इसी तरह के आरोप लगाए थे, क्योंकि जो शाहजहां शेख की पूरी यूनिटी थी, पूरा ग्रुप था, वो इसी तरह के घिनौने कारनामों को अंजाम दिया करता था, इसी तरह की घिनौने करतूतें किया करता था, चाहे वो लोगों की ज़मीन हड़पना हो, लोगों के साथ अत्याचार करना हो, या फिर महिलाओं को बहला फुसला कर या काम या उन्हें रोजगार देने के नाम पर उनके साथ यौन उत्पीड़न करना हो। पूरी की पूरी टीम इसी तरह का खेल रचा करती थी और इस तरह की वारदातों को ये अंजाम दिया करते थे। एक वायरल वीडियो में एक महिला ने आरोप लगाया कि पार्टी TMC के लोग आते थे और एक एक कर घर का सर्वे करते थे, जिसमें किसी की सुंदर पत्नी होती है, जिसकी लड़की जवान होती है, फिर वे महिलाओं को पार्टी कार्यालय में ले जाते थे। कई रातों तक उन्हें बाहर रखा जाता था। यानी कि आप अंदाजा लगा सकते हैं, इन महिलाओं ने जो अपनी जुबानी बताई, ये लोग सर्वे के नाम पर रातों में आते थे। सर्वे दिन में भी हो सकता है या फिर सर्वे का एक समय होता है, रातों में आते थे और किसी की बहू बेटियां जो जवान हैं उन्हें उठाकर ले जाते थे और कई रातों तक उन्हें अपने पास रखते थे, उनके साथ बलात्कार किए जाते थे, उनके साथ दरिंदगी की जाती थी। और ये तब तक होता था जब तक कि वे संतुष्ट नहीं हो जाते थे, यानी कि हवस के ये भेड़िए तब तक उनके साथ ये अत्याचार करते रहते थे जब तक कि उनकी भूख शांत नहीं हो जाती थी। और उसी को लेकर लगातार बीजेपी भी या जिस तरह से TMC को घेर रही थी या लगातार ये आरोप लगा रही थी, खुद TMC या कांग्रेस की बात करें, विपक्षी गठबंधन के जो नेता हैं वो खुद ममता बनर्जी पर, ममता बनर्जी सरकार पर घेरते हुए ये नजर आ रहे थे और लगातार वो लोग महिलाओं के साथ थे, जबकि एक ही गठबंधन के ये लोग हैं, वो उन महिलाओं के साथ खड़े हुए थे जो महिलाओं के साथ अत्याचार हुआ, जो महिलाएं न्याय की मांग कर रही थी, वो भी इन महिलाओं की लड़ाई में शामिल हो गए थे। और लगातार उनके द्वारा यही मांग की जा रही थी कि इस आरोपी को TMC के द्वारा संरक्षण दिया जा रहा है, जब तक TMC नहीं चाहेगी आरोपी गिरफ्तार नहीं होगा। और जिस तरह से बीते दिन पहले ईडी और सीबीआई और वहां के पुलिस प्रशासन के द्वारा जब अल्टीमेटम दिया गया कि 24 घंटे के अंदर हमें इस आरोपी को दबोचना है, तो आज सुबह ही इस आरोपी को दबोच लिया गया। इसके बाद TMC ने इसकी जो सदस्यता थी वो रद्द कर दी, पार्टी से निष्कासित कर दिया, क्योंकि ये पार्टी के लिए एक बड़ा धब्बा और इस धब्बे के चलते चुनाव नजदीक है तो पार्टी की छवि धूमिल, छवि धूमिल होना मतलब पार्टी का हारना, इसीलिए TMC के द्वारा इस शख्स को, इस आरोपी को निष्कासित कर दिया गया। इसके अलावा कई लोगों ने आरोप यह भी लगाए कि गांव में पुरुषों की पार्टी TMC की बैठकों में शामिल होने के लिए मजबूर किया जाता था। यानी कि आरोपों से समझ सकते हैं, यानी कि जो पुरुषों की पार्टी हुआ करती थी उनके महिलाओं के लिए ये मजबूर किया जाता था कि आपको इस पार्टी में आना ही है, आपको इसमें शामिल होना ही है, चाहे उन, उनके ऊपर किसी तरह का दबाव बनाया जाता हो, किसी तरह का उनके साथ खिलवाड़ किया जाता हो या उनकी जो दुखती नब्ज हो उस पर हाथ रखकर उन्हें बुलाने की, मतलब हर स्तर पर यह कोशिश की जाती थी कि आपको आना ही आना है और उनके साथ फिर उत्पीड़न का खेल शुरू हो जाया करता था। और अगर महिलाओं ने यह भी बताया, और अगर कोई इससे इनकार करता था तो उनकी पत्नियों को धमकी दी जाती थी कि sandeshkhali में 8 फरवरी से TMC नेता के खिलाफ व्यापक जो प्रदर्शन हो रहा है, मतलब जिस तरह से उन्हें धमकी दी जाती थी, तो महिलाओं ने अपने प्रदर्शन में ये सारी बातें रखी। आगे बढ़ेंगे, TMC नेता के खिलाफ व्यापक विरोध प्रदर्शन हो रहा था क्योंकि महिलाओं का एक वर्ग TMC नेता द्वारा किए गए कथित अत्याचारों के खिलाफ न्याय की मांग कर रहा था। महिलाओं के आरोप के बाद विपक्षी दलों जैसे खासकर बीजेपी, लेफ्ट और कांग्रेस के प्रतिनिधिमंडल और नागरिक समाज समूह के सदस्यों ने वहां का दौरा किया, लेकिन राज्य सरकार ने वहां धारा 144 लगाकर उन्हें रोकने की भी कोशिश की। इनसे आप समझ सकते हैं, जब विपक्ष या सत्ता पक्ष के नेता वहां पहुंचते हैं, जहां TMC सरकार है पश्चिम बंगाल में, जब पहुंचते हैं तो वहां की सरकार धारा 144 लागू कर देती है कि अगर किसी तरह की कोई घटना घटती है, किसी तरह की कोई उपद्रवता होती है तो आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, क्योंकि धारा 144 लगते ही आप किसी तरह की ना कोई खोजबीन कर सकते हैं, ना किसी के घर जा सकते हैं, ना किसी की तलाशी ले सकते हैं। इसीलिए वहां की सरकार ने धारा 144 लगा दी ताकि उनका जो आरोपी था, जिसे संरक्षण लगातार दिया जा रहा था, उसे बचाया जा सके। लगातार उसे रोकने की कोशिशें जारी थी। बंगाल से लेकर दिल्ली तक sandeshkhali का मामला गरमाया रहा और बीजेपी ने ममता सरकार पर शेख को बचाने के आरोप भी लगाए। हाईकोर्ट के आदेश के बाद इसकी गिरफ्तारी हुई। मामला जब कलकत्ता हाईकोर्ट तक जा पहुंचा और 26 फरवरी को कोर्ट ने नोटिस जारी कर कहा कि उन्हें गिरफ्तार न करने का कोई कारण नहीं है। कोर्ट ने कहा कि इस मामले में सार्वजनिक नोटिस दिया जाएगा। sandeshkhali मामले में कोई स्थगन आदेश नहीं है, उन्हें गिरफ्तार न करने का कोई कारण नहीं है। इससे पहले TMC नेतृत्व का एक वर्ग ये दावा कर रहा था कि कलकत्ता हाई कोर्ट द्वारा शेख की गिरफ्तारी पर रोक लगाए जाने के कारण पुलिस उन्हें गिरफ्तार नहीं कर रही है, लेकिन हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश टीएम शिवगणनम ने मंगलवार और बुधवार को स्पष्ट किया कि उनकी गिरफ्तारी पर कोई रोक नहीं है। रोक सिर्फ ईडी और केंद्रीय बलों पर हमले के मामले की जांच के लिए सीबीआई और राज्य पुलिस की संयुक्त जांच समिति के गठन पर है। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि जस्टिस शिवगणनम द्वारा बुधवार को यह स्पष्ट करने की शेख की गिरफ्तारी राज्य या केंद्र की कोई भी एजेंसी कर सकती है। राज्य पुलिस पर उन्हें गिरफ्तार करने का भारी दबाव आ गया था। बीजेपी ने शेख की गिरफ्तारी को स्क्रिप्टेड करार दिया और दावा किया कि वह पश्चिम बंगाल पुलिस की सुरक्षित हिरासत में है। यानी कि जिस तरह से हमने बताया कि बीजेपी लगातार यही आरोप लगा रही थी कि शाहजहां शेख वहां की पुलिस, वहां की जो लोकल पुलिस है, वहां राज्य की जो पुलिस है, वो उनकी सुरक्षित हिरासत में है।
अगर बीजेपी के नेता शुभेंदु अधिकारी की बात करें तो शुभेंदु अधिकारी ने आरोप लगाया कि पुलिस और शाहजहां शेख के बीच डील हो गई है कि उन्हें पुलिस की हिरासत में पांच सितारा होटल की सुविधा दी जाएगी। वहीं सत्तारूढ़ TMC ने गिरफ्तारी की सराहना करते हुए कहा कि यह अदालत द्वारा मंजूरी दिए जाने के बाद ही संभव हो सका और विपक्ष पर उनकी गिरफ्तारी पर पहले लगाए गए प्रतिबंध का फायदा उठाने का आरोप भी लगाया। TMC के नेता शांतनु सेन ने मीडिया से कहा कि शेख की गिरफ्तारी यह साबित करती है कि हमारी सरकार प्रशासनिक तरीके से राजधर्म का पालन करती है। रिपोर्ट के मुताबिक पश्चिम बंगाल राशन वितरण घोटाले में करीब दस हजार करोड़ का भ्रष्टाचार हुआ है। ईडी ने सबसे पहले इस मामले में बंगाल के पूर्व मंत्री ज्योतिप्रिय मल्लिक को गिरफ्तार किया था। जांच के दौरान शेख की संलिप्तता भी सामने आई। महिलाओं द्वारा गंभीर आरोप लगाए जाने के बाद राज्य का TMC एसटी आयोग ने इस इलाके का दौरा किया। फिर राष्ट्रीय महिला आयोग और उसके बाद राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने sandeshkhali हिंसा और महिलाओं के साथ कथित रेप की घटना पर संज्ञान लेते हुए राज्य के चीफ सेक्रेटरी और डीजीपी से मामले पर रिपोर्ट भी तलब की। तो ये था शाहजहां शेख का पूरा जो मामला, पूरी जो गुत्थी। फिलहाल तो पुलिस ने इसे गिरफ्तार कर लिया है, बारह दिनों की पुलिस रिमांड पर भी भेज दिया है। लेकिन किस तरह से इसने एक सरकार में, TMC सरकार में पहले ज्वाइन करता है और TMC सरकार के द्वारा भी लगातार इसे संरक्षण दिया जाता है, उसके बाद ये किस तरह से फायदा उठाता है, सरकार में होने के फायदा उठाकर पहले लोगों की जमीन हड़पना, सर्वे के नाम पर अपने कार्यकर्ताओं को, नेताओं को भेजना, बहू बेटियों को उठाकर लाना, रातों रात उनके साथ उत्पीड़न करना, रातों रात उनके साथ दरिंदगी करना, किस तरह की घटनाओं का इस आरोपी ने अंजाम दिया और आखिरकार इस आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। और TMC ने भी इस वजह से कहीं उस पर धब्बा ना लगे, दाग ना लगे, इसे पार्टी से निष्कासित कर दिया है कई सालों के लिए। हालांकि बीजेपी अभी भी ये ताल ठोक रही है, अभी भी ये वादा कर रही है कि TMC के द्वारा ही इसे संरक्षण दिया गया था, TMC के द्वारा ही इसे बचाया गया। और आज जब कोर्ट ने अब जब अपना नोटिस बीते दिन पहले दिया, उसके बाद TMC हरकत में आती है और खुद से गिरफ्तारी कर देती है। शुभेंदु अधिकारी की बात करें, जो बीजेपी नेता हैं पश्चिम बंगाल के, उन्होंने ये दावा किया है कि शाहजहां शेख की पहले ही पुलिस प्रशासन से ये डील हो रखी है कि उसे पांच सितारा होटल जैसी सुविधा मिलनी चाहिए, उसे पूरी सुविधा, हर तरह की सुविधा जेल में मिलना चाहिए। तो ये था आज का ब्यूरो रिपोर्ट sandeshkhali को लेकर, जिस तरह से हमने पूरा विश्लेषण आपके सामने रखा और बताया कि किस तरह से शाहजहां शेख ने अपनी करतूतों को अंजाम दिया, किस तरह से लोगों के साथ जो है इस तरह की घिनौनी वारदातें को अंजाम दिया, महिलाओं के साथ किस तरह से उत्पीड़न किया और आखिरकार आज इसका खेल खत्म हो ही गया। इसी के साथ ग्रे कार्ड में बस इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी एक नए विश्लेषण के साथ। तब तक के लिए आप बने रहिए Aaryaa News के साथ।